हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा एक्सरसाइज 12.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। NCERT Math से स्टेटमेंट रीड करेंगे, क्या है। Find the area of the shaded region if P Q equal to 24 centimetre, P R equal to 7 centimetre, O and O is the centre of the circle. हमें ये फिगर गिवन है, यहाँ पे हमें वैल्यू गिवन है, पी क्यू की वैल्यू गिवन है, पी आर की वैल्यू गिवन है, ठीक है। ओ हमें सेंटर बता दिया सर्कल का, तो हमने जो ये शेडेड रीजन है ग्रीन वाला एरिया, ये क्या करना है बेटा, हमें फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, जो चीज़ गिवन है वो राइट डाउन कर लेते हैं। पी क्यू जो गिवन है वो कितना है हमें 24 सेंटीमीटर, पी आर जो गिवन है वो क्या है 7 सेंटीमीटर, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे देखेंगे हम इन ट्रायंगल पी क्यू आर के अंदर जो एंगल पी होगा वो क्या होगा, 90 डिग्री होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये हमारे पास क्या है, आर पी डायमीटर है, तो ये हमारे पास इधर क्या बच गया हमारा सेमी सर्कल। सेमी सर्कल के अंदर जो भी एंगल फॉर्म होता है वो हमेशा क्या होता है, 90 डिग्री होता है। I hope ये चीज़ आपको पता होगा, कंस्ट्रक्शन के चैप्टर में भी हमने कई बार देखा था कि सेमी सर्कल में हमेशा एंगल जो फॉर्म होता है वो क्या होता है, 90 डिग्री होता है। तो यहाँ पे बेटा हम क्या करेंगे, इन दोनों साइड्स की हेल्प से हम अपना डायमीटर फाइंड आउट कर लेंगे। यहाँ पे क्या लिखेंगे, एंगल पी जो है वो क्या है, 90 डिग्री। रीजन लिखना चाहो तो आप साथ में लिख सकते हो, angle formed in semi circle. तो यहाँ पे बेटा क्या करेंगे, in triangle Q R Q P R के अंदर, Q P R, Q P R के अंदर क्या लिखेंगे, एंगल पी 90 डिग्री है तो क्या करेंगे, बाय पाइथागोरस थ्योरम 90 डिग्री के सामने ये क्या हो जाएगा, आर क्यू हमारा हाइपोटेन्यूज, तो आर क्यू का square is equal to R P का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर। वैल्यूज पुट कर लेते हैं यहाँ पे, आर क्यू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, आर क्यू का square is equal to R P क्या है हमारे पास सेवन, सेवन का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, तो R Q square is equal to क्या आ गया, सेवन का स्क्वायर क्या होता है बेटा फोर्टी नाइन प्लस ट्वेंटी फोर का square five seventy six. R Q is equal to क्या आ गया, फोर्टी नाइन और फाइव सेवेंटी सिक्स कितना हो गया बेटा सिक्स ट्वेंटी फाइव, इसका अंडर रूट मीन्स क्या आ गया ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो हमने डायमीटर फाइंड आउट कर लिया अपना ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो डायमीटर जो आ गया हमारे पास वो आ गया बेटा ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। अब रेडियस फाइंड आउट कर लेते हैं, रेडियस इज इक्वल टू क्या होगा हमारा, आर इक्वल टू डायमीटर का हाफ होता है twenty five by two centimetre. I hope ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर हो गई है। नेक्स्ट देखते हैं, अब हमें एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालना है। तो देखिए बेटा हमारे पास जो ये है, ये वाली लाइन आर क्यू जो डायमीटर है इससे इधर ये हमारा क्या होगा सेमी सर्कल।
अगर मैं सेमी सर्कल के एरिया से इस ट्रायंगल का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दूं तो हमारे पास शेडेड रीजन का एरिया आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, एरिया ऑफ शेडेड रीजन किसके इक्वल होगा, area of semi circle minus area of triangle P Q R. तो यहाँ पे area of semi circle, semi circle means circle का एरिया फॉर्मूला क्या होता है बेटा, pi r square. Semi means half है तो क्या कर देंगे, पाई आर स्क्वायर का half, pi r square by two, ठीक है, minus area of triangle P Q R कैसे निकालेंगे हम, half into base into height formula होता है, तो one by two into base क्या हो जाएगा हमारा पी आर, इंटू में हाइट क्या हो जाएगी पी क्यू। यहाँ पे लिख लेंगे एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, half into base into height, ठीक है। ये फॉर्मूला हमने क्या कर लिया, यूज। वैल्यू पुट कर देते हैं, पाई की वैल्यू क्या होगी ट्वेंटी टू बाई सेवन, ये टू है तो मल्टीप्लाई में टू, मल्टीप्लाई आर स्क्वायर है, आर कितना है हमारा रेडियस ट्वेंटी फाइव बाई टू, तो ट्वेंटी फाइव बाई टू मल्टीप्लाई में twenty five by two minus half into P R की वैल्यू क्या है बेटा हमारे पास सेवन, सेवन मल्टीप्लाई पी क्यू की वैल्यू क्या है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर, टू से इसको डिवाइड किया तो ट्वेल्व, यहाँ पे टू से इसको डिवाइड किया तो इलेवन, यहाँ पे वैल्यू क्या आ गई eleven by seven multiply twenty five और twenty five six twenty five upon में टू टू जा फोर माइनस ट्वेल्व सेवन जा क्या हो गया बेटा एट्टी फोर, ठीक है। इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं इलेवन की और सिक्स ट्वेंटी फाइव की अगर मल्टीप्लाई करेंगे हम तो वैल्यू आ जाएगी सिक्स एट सेवन फाइव अपॉन में सेवन फोर जा ट्वेंटी एट माइनस एट्टी फोर। अब सिक्स एट सेवन फाइव को ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी बेटा two forty five point five three minus में क्या आ जाएगा एट्टी फोर। अब इनको सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आंसर जो आ गया one sixty one point five three centimetre square. This is the area of our shaded region. Means green जो एरिया हमने किया है वो एरिया कितना आ गया हमारे पास one sixty one point five three centimetre square. I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कहीं पे कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट कीजिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना बेटा, question number second. Question number second की स्टेटमेंट रीड करेंगे बेटा, क्या है, Find the area of shaded region if the radii of, of two concentric circles. Concentric circle means क्या होता है बेटा, दोनों सर्कल्स की जो सेंटर है वो क्या होगी हमारी, सेम होगी। With centre O R 7 centimetre and 14 centimetre. Two concentric circle हैं जिसमें छोटे वाले सर्कल की रेडियस जो है 7 सेंटीमीटर गिवन है और बड़े वाले सर्कल की जो रेडियस गिवन है वो क्या गिवन है बेटा, forty seven, 14 centimetre. And angle A O C जो गिवन है हमें वो क्या गिवन है, 40 डिग्री। ए ओ सी मीन्स ये जो एंगल गिवन है ये क्या हमें 40 डिग्री गिवन है। ठीक है, इस तरीके से मैंने फिगर ड्रॉ कर लिया। यहाँ पे हमें शेडेड रीजन का एरिया फाइंड आउट करना है, मीन्स जो मैंने ग्रीन एरिया किया है यहाँ पे इसका एरिया हमें फाइंड आउट करना है। अब कैसे करेंगे इस एरिया को फाइंड आउट, तो सबसे पहले जो चीज़ हमें गिवन है वो लिख लेते हैं बेटा एक बार। Radius of small circle, radius of small circle small R से रिप्रेजेंट कर लेते हैं, R is equal to 7 centimetre. Radius of big circle capital R is equal to होगा हमारा 14 सेंटीमीटर। ठीक है, सेंट्रल एंगल जो गिवन है वो राइट डाउन कर लेते हैं। Central angle theta is equal to कितना गिवन है, 40 डिग्री। ये चीज़ें हमें गिवन है। अब एरिया कैसे फाइंड आउट हो बेटा, हमें सेंट्रल एंगल गिवन है, रेडियस गिवन है, तो हम area of sector find out करते थे। ठीक है, अगर मान लिया ओ ए सी इस बड़े वाले सर्कल के सेक्टर में से स्मॉल वाले सर्कल के सेक्टर को अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर दूं इन एरिया को, तो हमारे पास शेडेड रीजन का एरिया आ जाएगा। तो यहाँ पे कैसे लिखेंगे, area of shaded region is equal to किसके हो जाएगा बेटा, area of, area of big sector कौन सा है, ओ ए सी माइनस में area of small circle sector, circle sector O B D, O B D. अगर दोनों को मैं सब्ट्रैक्ट कर देता हूं तो हमारे पास एरिया ऑफ शेडेड रीजन आ जाएगा बेटा। तो एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, थीटा बाय 360 इंटू में पाई स्मॉल सर, यहाँ पे बड़ा सर्कल है तो कैपिटल आर लेंगे, पाई आर स्क्वायर माइनस यहाँ पे theta by 360 pi small R का स्क्वायर। ठीक है, इस तरीके से वैल्यू रखनी है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, हम वैल्यूज पुट कर लेते हैं अपनी। थीटा की वैल्यू क्या है हमारे पास, 40, 40 by 360 multiply by 22 by 7 into radius क्या है हमारा बड़ा, 14 इंटू 14 माइनस में यहाँ पे थीटा की वैल्यू क्या पुट करेंगे, 40 बाई 360 multiply twenty two by seven multiply small radius कितना है बेटा सेवन, सेवन सेंटीमीटर, तो सेवन मल्टीप्लाई सेवन। इसको सिंप्लीफाई करना है, फोर्टी से नाइन पे कैंसिल, ये भी फोर्टी से नाइन पे कैंसिल, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, यहाँ पे सेवन से ये सेवन कैंसिल आउट, फोर्टीन की और ट्वेंटी टू टू जा क्या होगा फोर्टी फोर, फोर्टी फोर की और फोर्टीन की अगर हम मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी सिक्स वन सिक्स। अपॉन में क्या है बेटा नाइन माइनस, यहाँ पे हम सेवन से सेवन कैंसिल आउट हो चुका है हमारा, ट्वेंटी टू की और सेवन की मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाएगा वन फोर फिफ्टी फोर अपॉन में नाइन। बिल्कुल सिंपल कैलकुलेशन आ गई हमारे पास। इज इक्वल टू क्या है, यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं हम नाइन, यहाँ पे क्या आ जाएगा नाइन से नाइन कैंसिल आउट तो सिक्स वन सिक्स माइनस में one five four, six one six में से वन फाइव फोर अगर सब्ट्रैक्ट करते हैं तो वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी four six two by nine. अब बेटा ये क्या हो गया सिक्स और फोर टेन और ट्वेल्व, ये थ्री से कैंसिल आउट हो रही है हमारी, थ्री से कैंसिल आउट करते हैं तो ये क्या आ गया वन फिफ्टी फोर अपॉन में थ्री, तो वैल्यू जो आ गई वो क्या आ गई one fifty four by three centimetre square. तो जो शेडेड रीजन है हमारा ग्रीन वाला, उसका एरिया आ गया one fifty four by three centimetre square. इस तरीके से हम इसका एरिया फाइंड आउट कर लेंगे। अब कई जगह मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, कई टीचर्स आपको बताते हैं यहाँ से क्या करो थ्री थीटा बाय थ्री सिक्सटी, इस तरीके से देखो एक बार थीटा बाय थ्री सिक्सटी और पाई कॉमन ले लो, अंदर बच गया R square minus R square. अब वैल्यू पुट करो, यहाँ से अगर करके देखोगे ना बेटा तो कैलकुलेशन थोड़ी सी डिफिकल्ट हो जाती है। और मैंने आपको जैसे ही सुजेस्ट कर रखा है कि इस चैनल पे आपको बेस्ट इजी सॉल्यूशन मैं आपको दूंगा, तो यहाँ पे बेटा इजी कैलकुलेशन यही है हमारी, कोई कॉमन निकालने की रिक्वायरमेंट नहीं है, डायरेक्ट वैल्यू पुट कीजिए। आप उनमें डिनोमिनेटर में नाइन नाइन आता है, एलसीएम लीजिए और सिंप्लीफाई कर लीजिए। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। कहीं पे भी कोई डाउट आता है, कहीं पे भी पिछले क्वेश्चंस में भी आप प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं, कहीं पे भी कोई डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसका जल्द से जल्द आपका जवाब देने की कोशिश करूंगा। आई होप सभी आपको क्वेश्चंस क्लियर हो जाते हैं। आप इन वीडियोज़ को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you students.